पहले देखा गया था कि किसी नई मूवी रिलीज के एक दिन बाद पायरेटेड सीडीज मार्केट में आ जाती हैं। फिर कुछ टाइम बाद मूवी के थिएटर में आने से पहले ही उन मूवीज की पायरेटेड सीडी मार्केट में आ जाती थी। और अब तो ये आलम हो चुका है कि ये पायरेसी का खेल खुलेआम हो रहा है। वो बाकायदा ऐप्स के द्वारा गूगल प्ले स्टोर पर मौजूदा पिक्शो, मोमिक्स, पॉपकॉर्न फ्लिक्स जैसे ऐप नेटफ्लिक्स और अमेजॉन जैसे OTT platform के ओरिजिनल कंटेंट चोरी कर रहे हैं और उन्हें ग्राहकों को फ्री में दिखा रहे हैं। देश के बड़े बड़े OTT platform पर शो के लॉन्च होने के कुछ ही घंटों के अंदर पूरा शो इन पायरेटेड ऐप्स पर आ जाता है। व्हाट्सएप और टेलीग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी इन ऐप्स को बूस्ट मिलता है। इतना ही नहीं, प्ले स्टोर पर मौजूदा ये ऐप कई दूसरे देशों से चलाए जा रहे हैं। यहाँ तक कि साइबर सेल को भी इसकी जानकारी है, लेकिन ये पहुंच से दूर हैं। हालांकि फ्री में लेटेस्ट फिल्में या वेब सीरीज देखने के लालच में यूजर्स खतरा उठाने से भी नहीं चूक रहे। इससे सबसे बड़ा खतरा मोबाइल पे सेव्ड पर्सनल डेटा की सेंधमारी का है। नमस्कार, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY, मैं हूं आपके साथ सुनीता तिवारी। हमारी इन्वेस्टिगेशन में पाया कि गैर कानूनी ढंग से संचालित इन ऐप्स या प्लेटफॉर्म पर सिर्फ क्रिकेट ही नहीं, टेलीविजन, बॉलीवुड, हॉलीवुड और रेडियो के लगभग सभी प्रीमियम कंटेंट मौजूद हैं। वो ऐप्स जहां मिलता है पायरेसी का माल, मौजूदा समय में पिक्शो, मोमिक्स, पॉपकॉर्न फ्लिक्स, मोमडो, Kodi, popcorn time, movie HD, Thop TV, Flix play, TTV, mister TV, movie box, HD cinema और ऐसे ही कई और ऐप हैं जो मार्केट में पिछले 2 से 3 साल से धड़ल्ले से वीडियो और लाइव टीवी के प्रीमियम कंटेंट चोरी कर बेच भी रहे हैं। कार्रवाई की बात करें तो इनमें से केवल थॉप टीवी के संचालक और उसके एक साथी को अब तक मुंबई पुलिस अरेस्ट कर पाई है। इसके अलावा तमिल रॉकर्स, तमिल मॉव, तमिल ब्लास्टर्स नाम की वेबसाइट और पिक्शो ऐप के खिलाफ डिज्नी हॉटस्टार ने चेन्नई में केस दर्ज भी करवा दिया है। जिन ऐप्स के लिए आप महीनों में तकरीबन 1500 रुपये खर्च करते हैं, उन्हें ये पिछले 2 से 3 साल से खुलेआम लगभग फ्री में उपलब्ध करवा रहे हैं। खास ये है कि इन ऐप्स का सब्सक्राइबर बेस भी कुछ ओरिजिनल OTT platform से ज़्यादा है। इसका फायदा उठाते हुए कुछ ने चोरी किए हुए कंटेंट को दिखाने के लिए पैसे लेना शुरू कर दिया है। हमारे इन्वेस्टिगेशन में यह सामने आया है कि ये महीने में तकरीबन 30 से 50 रुपए में चोरी का माल बेच रहे हैं। पुणे साइबर सेल के DCP Sambhaji कदम ने बताया कि हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती बाहर से संचालित होने वाले ऐप्स को लेकर है। इन ऐप्स की जानकारी होने के बावजूद हम उन्हें ब्लॉक नहीं कर सकते। हम कई बार गूगल, फेसबुक और ट्विटर को इसकी जानकारी दे देते हैं, लेकिन उनकी ओर से लगभग हमेशा देर से या कभी-कभी रिस्पॉन्स ही नहीं आता। इस पर कानून मौजूद है और समय-समय पर हम कार्रवाई करते रहते हैं। आज भी सिर्फ एक क्लिक में हम इन ऐप्स को गूगल, फेसबुक, टेलीग्राम और अन्य सर्च प्लेटफॉर्म पर खोज सकते हैं। पायरेसी के रेस में अमेरिका, रूस के बाद भारत का ही नंबर आता है। साइबर सुरक्षा और cloud service company Akamai technology की एक रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत ने पायरेटेड ऐप और वेबसाइट्स तक पहुंचने में दुनिया में तीसरा स्थान हासिल कर लिया है।
भारत में पायरेटेड वेबसाइट पर 6.5 अरब विजिट दर्ज की गई है, जो अमेरिका 13.5 बिलियन और रूस 7.2 बिलियन के बाद तीसरी सबसे ज़्यादा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक वीडियो स्ट्रीमिंग सर्विस देने वाले इंडियन OTT platform को हर साल 30% से 35% रेवेन्यू का नुकसान हो रहा है। सुरक्षा एजेंसियों को इस बात का संदेह है कि इन पैसों का इस्तेमाल भारत के खिलाफ यानी टेरर फंडिंग के लिए भी किया जा सकता है। 1993 ब्लास्ट का आरोपी दाऊद इब्राहिम भी कई सालों तक फिल्मों की Piracy करता रहा। सूत्रों के मुताबिक दाऊद गैंग से जुड़े लोग OTT content की Piracy से जुड़ गए हैं और हर साल हजारों करोड़ रुपए जमा कर रहे हैं। आखिर साइबर क्रिमिनल को पकड़ना इतना मुश्किल क्यों है? महाराष्ट्र साइबर क्राइम सेल के DCP Sanjay शित्रे ने बताया, थोप टीवी के 2 संचालकों को हमने पकड़ लिया है और जल्द ही इस मामले में चार्जशीट दायर करने वाले हैं। आरोपियों तक पहुंचने के तरीके का खुलासा नहीं करते हुए DCP ने कहा, साइबर क्रिमिनल हमेशा कुछ फुटप्रिंट छोड़ देते हैं, उन्हें पकड़ना कभी कभी मुश्किल होता है लेकिन असंभव नहीं है। DCP का यह भी कहना है कि अगर वे ऐप भारत से संचालित हो रहे हैं तो वे जल्द हमारी गिरफ्त में आ जाते हैं, लेकिन बाहर से संचालित ऐप के लिए हमें यह देखना होता है कि उस देश से हमारी संधि है या नहीं। जिन देशों से ट्रिटी नहीं होती उन देशों में जाकर क्रिमिनल को गिरफ्तार करने में थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन वह सलाखों के पीछे जरूर पहुंचता है। DCP Sanjay ने कहा कि कुछ ऐप के खिलाफ केस दर्ज हुए हैं, लेकिन वे महाराष्ट्र से बाहर दर्ज हैं। महाराष्ट्र साइबर सेल किसी भी साइबर क्राइम को डिकोड करने में सक्षम है, लेकिन बस हमारे पास शिकायत आनी चाहिए। जब तक हमारे पास कोई शिकायत लेकर नहीं आता हम उस पर कार्रवाई नहीं कर सकते। विदेशों से संचालित ऐप्स पर कार्रवाई बहुत ही मुश्किल से हो पाती है। एक्सपर्ट्स के द्वारा बताया गया है कि ऐप Piracy को लेकर हमारे देश में कड़ा कानून मौजूद है, लेकिन ऐप के स्क्रिप्ट कोड में थोड़ा सा बदलाव करके पायरेटेड ऐप बनाने वाले आसानी से बच निकलते हैं। हालांकि वीडियो Piracy में सजा और जुर्माने का कड़ा प्रावधान है। अगर कोई वीडियो या लाइव कंटेंट की Piracy करता है तो उसकी सजा तय है, बशर्ते वह पकड़ा जा सके। सबसे ज़्यादा दिक्कत उन ऐप्स को बंद करवाने की है जो भारत की जगह विदेश से संचालित हो रहे हैं। इन ऐप्स को बंद करवाना लगभग असंभव है। सरकार को इस ओर कदम उठाना होगा, Piracy जैसे अपराध को रोकना होगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Nazar today.